अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Sheeba Stitches। ये देखना आज हम बहुत ही प्यारा सा पार्टी वेयर सूट बनाने वाले हैं। ये pakistani suit है, ये फ्रंट है, ये मैंने आपको दिखा दिया है। और सबसे पहले हमें इसे तैयार करना होगा। बैक देखना तो बहुत ही प्यारी बैक है इसकी। हमने इसके नीचे इस तरह से लाइनिंग रख ली है और नेक हम इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे और इस तरह से निशान लगा लेंगे। ये देखना, एक शोल्डर से हम दूसरे शोल्डर पर ऐसे रखेंगे, जहाँ पे हमने निशान लगाया है उसी निशान पर हम इस तरह से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह से बहुत ही आसान है, मुझे तो बहुत ही आसान लगता है इस तरह से नेक बनाना। बहुत ही इजीली तरीके से मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह से नेक बनाना बहुत ही आसान है और ज़्यादा खींचना नहीं है, बहुत ही ढीले हाथों से हमें लगाना होगा। और देखना इस तरह से, और देखना हम इस तरह से इसे पलटेंगे यहाँ पे इस तरह से, जहाँ पे हमारी ये लाइनिंग है यही लाइनिंग हमें यहाँ पे ये कट कर देनी होगी। हमें आधे इंच के करीब छोड़ते हुए हम यहाँ पे ये कट करेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक निकाल देंगे और छोटे-छोटे कट लगाएंगे, क्योंकि ये गोलाई है, इस पर कट लगाने बहुत ज़रूरी हैं। यहाँ पे हम कट लगाएंगे और पलटने में भी हमें आसानी हो जाएगी इस तरह से। और हम इस तरह से इसे पलट लेंगे। ये देखना इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से ये पलट चुका है। और देखना हाथों की हेल्प से हमने प्रेस कर दिया है और जो सिलाई हमने इसके ऊपर लगाई थी उसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई हम और लगाएंगे, ये अच्छे से प्रेस हो जाएगा। ये देखना नेक हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये बैक है, ये बहुत ही प्यारी सी बैक है और इसके साथ में दिया हुआ है ये पेंच। ये पेंच हमें बैक पर यहाँ पे लगाना है इस तरह से। ये देखना हमने पिनअप कर दिया है रखते हुए और यहाँ पे हम ये सिलाई लगा लेंगे। हमने पूरा पेंच अच्छे से लगा लिया और हम, हम ये पिनअप जो है हम निकाल देंगे बाकी की और बैक नेक बनाएंगे। और जो एक्स्ट्रा पेंच है यहाँ पे ये कट करेंगे दोनों साइड से। ये देखना हमने ये शोल्डर की सिलाई लगा ली है इस तरह से। बैक नेक हमने रेडी कर दिया है और इस तरह से पाइपिंग लगा लेंगे और फिटिंग हमें लगा ली है और बनाएंगे हम ट्राउज़र। ट्राउज़र की हमने इस तरह से कटिंग की है। ये फ्रंट है ये और ये बैक है जो हमने थोड़ा बड़ा लिया है इस तरह से। ये बैक है, हमने इस तरह से कटिंग की है इसकी। और इसमें हमने ये लास्टिक हमने घेरा बना लिया है लास्टिक का और हम ये इस तरह से यहाँ पे ये रखेंगे।
और सिलाई लगा लेंगे। मैं इलास्टिक इसी तरह से लगाती हूँ। ट्राउज़र में इलास्टिक इसी तरह से बहुत मुझे आसान लगता है इस तरह से इलास्टिक लगानी। और इस तरह के ट्राउज़र हम बनाते हैं, देखना ये हमारी बैक है और देखना इसमें थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन बहुत ही आसान है। इस तरह से फर्स्ट बार बनाओगे तो बहुत मुश्किल लगेगा, लेकिन बनाते रहोगे तो बहुत इजीली तरीके से बन जाएगा। इस तरह से जो बैक है, जो हमने बैक हमने आसन बड़ा रखा है, इस तरह इसमें लास्टिक लगाने में थोड़ा मुश्किल रहता है, लेकिन जब बनाते रहेंगे तो आप पे आ जाएगा बहुत ही इजीली तरीके से में लास्टिक लग जाती है। ये देखना हमने लगा दी है बहुत ही आसान तरीके से इसमें ये लास्टिक लगाई है। और देखना हम इसके लास्टिक तो इस तरह से एक जोड़ से दूसरे जोड़ पर हम इस तरह से पकड़ेंगे और इस तरह से खींचेंगे। दोनों साइड से हमने खींच लिया और एक साथ हमारे ये पल इसमें आए हैं और इस तरह से हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। देखना कितनी आसानी से हमारी लास्टिक लग चुकी है। ये ट्राउज़र का पहुंचा है और यहाँ पे हम बारीक फोल्ड करेंगे इसे। ये देखना हमने दोनों पहुंचे बारीक फोल्ड कर लिए हैं और ये पेंच दिया हुआ है और हमें इसे बीच से कट कर देना है, हमें हाफ हाफ कर लेना है इसे। और हमें यहाँ पे पहुंचों पर इस तरह से लगाना है। हमने पहले ही हाफ कर लिया है क्योंकि दोनों पहुंचों पर दोनों बराबर आएंगे और एक साथ आएगा। और इस तरह से जिस तरह से इसमें कटाव दिए हुए हैं इसी तरीके से हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी होगी। ये देखना ये ट्राउज़र पर लग चुका है इस तरह से। और ये देखना ये फ्रंट का आसन है और ये बैक है। ये देखना इस तरह से छोटा बढ़ाया है हमने, इसलिए बनाया है इस तरह से ट्राउज़र क्योंकि हमें ये इस तरह से हमारा ट्राउज़र नहीं खींचेगा और बहुत ही अच्छी फिटिंग आएगी। और देखना मैंने पूरा सूट तैयार कर दिया है इस तरह से, मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ। ये देखना कितना प्यारे सी हमारी कुर्ती है, ये ट्राउज़र है। और देखना कितना प्यारा सा पार्टी वेयर सूट है और कितनी आसानी से मैंने आपको बताए हैं इसका तरीका। ये देखना मैं आपको एक बार ज़रूर दिखा देती हूँ सिलने के बाद कि बनकर कैसा लगा है। देखना आज के लिए इतना ही काफ़ी, मिलती हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।